Hello student, we question number 12 chapter number 7 exercise 7.6 का क्वेश्चन नंबर 15 टू 17 समझाने जा रहे हैं। ये भी जो है ना इंटीग्रल का ही है। तो 15 नंबर क्वेश्चन हमारा है x square plus one log x. इसको हम करते हैं solution. Integration equal to x square plus one log x. अब हम आईलेट पर देखते हैं कि इसका जो है ना कहाँ पर पड़ेगा, कौन पहले पड़ेगा। तो आई से आई से इन्वर्स होता है, उसके बाद एल आता है, तो एल से लॉग, तो ये फर्स्ट हो जाएगा और ये सेकंड हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम इसको इसी तरह से लिख लेते हैं। फर्स्ट एज it is छोड़ते हैं, इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड करते हैं, माइनस डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट करते हैं और integration of second, whole integration का है। और इसको करते हैं लॉग एक्स, ये एक्स स्क्वायर का होता है x three by three plus one का हो जाएगा सिर्फ x minus derivative log x का वन बाई एक्स और ये हो जाएगा x three by three plus x d x. इसमें से एक एक्स कॉमन निकाल लेते हैं, इसको हम लिख लेते हैं इस तरह से x three by three plus x log x minus, इसमें से एक एक्स निकाल लेते हैं तो x square by three plus one बचता है डी एक्स। इस एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो x three by three plus x log x minus, अब इसका जो बचा इसका कर दो एक्स स्क्वायर का वन बाई थ्री तो रहेगा ही, तो वन बाई थ्री रहेगा और ये हो जाएगा एक्स थ्री बाई थ्री वापस, ठीक है। माइनस से खोल भी देते हैं, यहाँ पर हो जाएगा एक्स प्लस सी, ठीक है। ये थ्री थ्री या नाइन कर लेना है। इसका फाइनल आंसर के लिए, फाइनल आंसर के लिए हम इस तरह लिखेंगे x three by three plus x log x minus one by nine x cube minus x plus c. ये हमारा फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्सटीन है, यह है e x sine x plus cos x, ठीक है। यहीं पर हम इंटीग्रेशन लगा लेते हैं।
तो अब ये देखो आप, ये, ये जो है ना, इसको अगर हम पुट करते हैं तो ये आता है कि नहीं आता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हम अगर एफ एक्स हम पुट करते हैं, लेट करते हैं f x equal to sine x, तो एफ डैश एक्स अगर हम करते हैं तो इसका होता है कॉस एक्स, ठीक है। तो आप देखोगे इस फॉर्मूला पर जो है ना ये सेट हो रहा है E x f x plus f dash x, ठीक है, डी एक्स इक्वल टू ये फॉर्मूला होता है E x f x plus c. तो आप आंसर लिखना है आपको ई एक्स एफ एक्स आपने क्या पुट करा था साइन एक्स, तो ये हो जाएगा E x sine x plus c, ये हो गया आंसर, ठीक है। ये एक नंबर का जो है ना इस तरह से पूछेगा, ये हमने फॉर्मूला पहले भी लिखवा चुका, ठीक है। उसके बाद आपको देखना है question number 17, x E x by one plus x square, ठीक है। तो हम इसको देखेंगे, इसको भी हम उसी तरह से ई एक्स है ना, तो इसको भी हम उसी तरह से बनाएंगे, integration equal to E x हम बाहर रख लेते हैं और ये x by one plus x square d x कर देते हैं। इसको अब सेटिंग करना पड़ेगा, ई एक्स कर लिया, इसको one plus x minus one कर देते हैं, और ये one plus one plus x का होल स्क्वायर है ये ऐसे डी एक्स, ठीक है। तो अब हम इसको करेंगे ई एक्स, अब इसको हम अलग-अलग कर लेते हैं, one plus x by one plus x का whole square minus one by one plus x का होल स्क्वायर डी एक्स, ठीक है। इसमें से एक कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा E x one by one plus x minus one by one plus x का होल स्क्वायर।